हलो स्टुडेंट्स वेलकम बेक और आज हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉपिक की जो अपने आप में बहुत ज्यादा वेटेज रखता है क्लास 10 के अंदर और वो टॉपिक आप मेरे पीछे स्क्रीन पर पड़ पा रहे होंगे कि आज किस टॉपिक के बारे में हम बात करने वा वो कितने वर्ड से मिलके बना हुआ है तो मैं बताता हूँ आपको सबसे पहले कि यह दो वर्ड से मिलके बना हुआ है ठीक है इस पॉलिनॉमियल्स का क्या मतलब है इससे क्या रिलेटेड है यह जो वर्ड है आपको यहां पर दिख रहा है इसका क्या मतलब है हम वो आज अ wyoming-s का मतलब क्या होता है- तो normy-s का मतलब होता है WORTHY TERMS पॉलिनोमियल्स का क्या मतलब हुआ बहुत सारी टर्म्स आब испasion that polynomial के बारे में बात करते है तो देठियेगा मैं क्या लिख रहा हूँ any expression क्या लिखा मैंने any expression or equation any expression or equation which इस अरेंज़्ट विद मैथेमेटिकल अपरिशन इस नोन अज पॉलिनॉमियल ठीक है क्या मतलब है इसका कि कोई भी एक्सप्रेशन या इक्वेशन अगर मैथेमेटिकल आप उसको क्या कह सकते हैं पॉलिनॉमियल कह सकते हैं अब मैंने यहां पर दो वर्ट यूज किये हैं आपको दिख रहे होंगे मैंने क्या-kya words use किये हैं तो आपको दिख रहा होगा एक expression और एक equation ठीक है तो कई बच्चों को क्या होता है यह चीज पता नहीं होती है कि expression और equation अलग-अलग होते हैं इन दोनों में क्या difference होता है तो अभी सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि भई expression और equation में क्या difference तो पहले हम expression के बारे में बात करेंगे उसके बाद equation के बारे में बात करेंगे ठीक है expression और equation के बारे में हम बात करेंगे मैंने आपसे कहा कि यहां पर कुछ मैंने polynomials लिखे हुए है 2x square plus 3x उसके बाद मैंने लिखा हुआ है 5x तो यह expression है मैं कैसे आपको बता पा रहा हूँ जैसे मैंने कहा कि मैं आपको polynomials chapter पढ़ाना चाहता हूँ इसको English में मैं कैसे बोलूँगा I want to teach you a polynomials chapter ठीक है I want to teach you polynomials chapter मैं आपको polynomials chapter पढ़ाना चाहता हूँ ठीक है तो यह क्या हो गया यह expression हो गई है मैंने जो बुला वह English में का expression होगा इसी तरीके से यहां पर यह जो लिखे expression लिखा हुआ है इसी expression को मैं equal to zero कर दूँ अगर तो यह क्या हो जाएगी यह equation बन जाएगी ठीक है इसका मतलब क्या है इसका मतलब मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि जिस expression में equal to का sign आ जाए उसे क्या कह दिया जाता है उसे equation कह दिया जाता है ठीक है आपको पता लग गया होगा कि equation और expression में क्या difference है ठीक है तो कोई भी expression या equation polynomial हो सकता है ठीक है अच्छा हमें कैसे पता चलेगा कि वो polynomial है या नहीं है तो उसके लिए कुछ rules बने हुए है ठीक है तो ध्यान से देखिए rules for polynomial polynomial होने के लिए कुछ rules को follow करना पड़ता है कौन से rules है तो rule number one ध्यान से देखिएगा कभी भी power कभी भी power नेगेटिव नंबर के form में नहीं होनी चाहिए ठीक है मैं क्या कहना चाहरा हूं ध्यान से देखिए example देता हूं मैं आपको मैंने यहां पर लिखा 2x square minus 2 plus 3x minus 5 ठीक है तो यहां पर क्या किया मैंने तो यहां पर ध्यान से देखिए मैंने आपको बोला कि यहां पर जो है एक power जो है वो लगी हुई है minus का 2 ठीक है तो आपने कहा कि सर पावर जो है वो minus 2 लगी हुई है तो क्या power minus में नहीं हो सकती है तो बिलकुल नहीं आपको यह पता होना चाहिए कि जब कभी भी power minus में होगी तो वो polynomial नहीं होगा ठीक है ना कभी भी minus में power नहीं आनी चाहिए ठीक है आगे चलते हैं दूसरा rule क्या कहता है कि कभी भी power कभी भी power जो है वो fractional form में नहीं होनी चाहिए फ्रेक्शनल form में नहीं होनी चाहिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ एक्जामपल देखिए x square minus 3x की power 2 by 3 plus 1 तो कभी भी power जो है वो fractional form में नहीं होनी चाहिए यहाँ पर देखो यह आपको power fraction की form में नजर आ रही होगी है ना तो यह भी क्या है polynomial नहीं होगा यह ठीक है आपको मैंने पहले चीज क्या बताई कि कभी भी जो power है कभी भी जो exponent है वो क्या होए वो negative नहीं होना चाहिए ठीक है negative नहीं होना चाहिए उसके बाद मैंने दूसरा point आपको क्या बताया कि कभी भी जो power है वो fractional form में नहीं होनी चाहिए तीसरे point के बारे में हम बात कर रहे हैं, ध्यान से देखना, तीसरे point के बारे में बात करेंगे हम, power not be in form of irrational number, कभी भी irrational number की form में भी नहीं होनी चाहिए, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ध्यान से देखना, example के बारे में बता रहा हूँ मैं आपको, x square plus 3x की power under root 2 minus 5 ये एक expression लिखी हुई थी लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि आपको जो power थी वो यहाँ पर irrational form में दे दी तो आपको पता होना चाहिए कि जब भी power कभी irrational form में आ जाती है तो क्या है वहाँ पर उसको polynomial नहीं कहा जाता मैंने आपको शुरुवात में बताई थी कि definition क्या होती है तो किसी भी expression को जो की mathematical form में लिखी हुई होगी उसको हम polynomial कह सकते है equation और expression में क्या difference होता है उसके बाद हमने देखा अब मैं तीसरी चीज आपको बता रहा हूँ कि कब polynomial नहीं होती है कोई भी expression किसी भी expression को हम कब polynomial नहीं कहेंगे तो मैंने यहाँ पर आपको तीन चीज़े बताई है सबसे पहली चीज़ के भई power जो है वो कभी negative नहीं होनी चाहिए power कभी भी fractional form में नहीं होनी चाहिए और power कभी भी irrational number की form में नहीं होनी चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं polynomial के polynomial की general form के बारे में ठीक है ध्यान से देखना अभी हम general form के बारे में बात कर रहे हैं polynomial के polynomial के general form के बारे में बात करूँ तो इस तरीके से उसकी जनरल फॉर्म को लिखा जाता है a n x की पावर n plus a n minus 1 x की पावर n minus 1 plus dash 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 a naught x की पावर naught ठीक है यह क्या चीज है मैं आपको इसके बारे में समझा रहा हूँ ध्यान से देखेगा यह जो एक पूरी चीज यह लिखी हुई है इसको हम कह देते हैं term क्या कह देते हैं term कह देते हैं इसका मतलब term किस-kis चीज से मिलके बना है तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि term के अंदर एक coefficient होता है term के अंदर एक variable होता है और term के अंदर एक exponent होता है ठीक है इन तीनों से मिलकर एक term बनती है तो यह एक term है यह दूसरी term है अब यह मैंने लिखा यहाँ पर कि coefficient, variable और exponent होते हैं यहाँ पर किसी भी term के अंदर तो आप कहेंगे कि सर इन तीनों के बारे में बताओ कि कौन कौन सा क्या है तो ध्यान से देखो जब भी कभी आपको x, y, z या फिर कोई alphabet नजर आए तो आप उसको क्या कहेंगे उसको कहेंगे आप variable ठीक है ना? आप उसको क्या कहेंगे? variable कहेंगे तो यहाँ पर x जो है वो variable हो गया इसके बाद हम बात करें तो यहाँ पर यह जो आगे लिखा हुआ है x के तो x के आगे जो कोई चीज लिखी हुई होती है या फिर variable के आगे जो कोई चीज लिखी हुई होती है तो हम उसको क्या कहेंदेते हैं? coefficient कहेंदेते हैं तो यहाँ पर x की power n-1 का coefficient क्या है? तो आप बोलेंगे sir, an-1 है ठीक है? अब मैं आपसे तीसरी चीज के बारे में बता रहा हूँ आपने कहा कि sir, exponent क्या होता है? तो बेटा, जिसको आप power के नाम से जानते हैं उसी को ही exponent भी कहा जाता है ठीक है? जिसको आप power के नाम से जानते हैं उसी को ही exponent भी कहा जाता है ठीक है? यहाँ पर n-1 जो है वो एक power हो गई या exponent हो गई ठीक है अब मैं इसी general form से related आपको एक example बता रहा हूँ ध्यान से देखना मैंने यहाँ पर लिखा example तो यहाँ पर लिखा हुआ है 2x square plus 3x minus 1 अब इसके अंदर मैं आपको अलग-अलग करके बताता हूँ कि कौन सा coefficient है कौन सा variable है और कौन सा जो है वो exponent है तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पर मैंने कहा इस 2 के बारे में मैं बात करता हूँ ठीक है सबसे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि 1, 2 और 3 यहाँ पर कितनी terms हैं बेटा तो आप कहेंगे sir 3 terms हैं ठीक है इसके बाद मैं बात करूँगा कि यहाँ पर 2 क्या है तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ ध्यान से देखिए coefficient of x square क्या बोला मैंने coefficient of x square क्योंकि वो x square के आगे लिखा हुआ है ठीक है अब आप कहेंगे sir यहाँ पर variable तो x होगा तो बिलकुल variable जो है वो x होगा ठीक है variable x होगा यहाँ पर ठीक है और x के ऊपर जो यहाँ पर लिखा हुआ है x के ऊपर क्या लिखा हुआ है यहाँ पर 2 लिखा हुआ है तो two क्या हो जाएगा आप कहेंगे sir two जो है वो power हो जाएगा या फिर exponent हो जाएगा ठीक है या आपको समझ में आ गया होगा आगे चलते हैं next term पर यहाँ पर सिर्फ एक ही चीज़ चेंज होगी ध्यान से देखेगा x जो है वो वही variable रहेगा x जो है वो variable होगा 3 जो है वो क्या हो जाएगा आपकी बार 3 जो है वो coefficient of coefficient of x हो जायेगा ठीका है और इस x की power क्या हो जाएगी कुछ भी नहीं लिखा हुआ है इसका मतलब 1 लिखा हुआ है ठीका है तो इस supreme की power क्या हो जाएगी वेरियेबल की तो आप कहेंगे sir 1 हो जाएगी आप कभी भी power देखेंगे तो power हमेशा variable के ऊपर ही check करनी होती है power कहाँ पर check करनी होती है तो हमेशा variable के ऊपर check करनी होती है ठीक है ध्यान से देखिए next पर चलते हैं यहाँ पर आपने देखा होगा हर बार एक example और ले रहे हैं ठीक है यहाँ पर लिखा हुआ है x square minus 2x plus 5 ठीक अब यह जो यहाँ पर लिखा हुआ है आपने देखा होगा कि मैंने जब इसकी general form पड़ाई थी अभी तो मैंने कुछ इस तरीके से लिखा था x की power n a की power n plus dash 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 last में मैंने लिखा था a naught x की power 0 ठीक है अब आप यह देखिए कि पहला वाला तो इससे बिलकुल मैच हो रहा है पर last वाला तो इससे मैच नहीं हो रहा है क्यों? क्योंकि यहाँ पर a 0 के साथ में b x लिखा हुआ है लेकिन हर बार हमारे पास last में तो x नहीं आ रहा है तो सबसे पहले तो मैं जो चीज बताना चारा हूँ वो यह बताना चारा हूँ कि जिसके अंदर variable नहीं होता है हम उसको क्या कह देते हैं तो आप कहेंगे sir constant कह देते हैं क्योंकि इसमें क्या है? variable नहीं है यह vary नहीं कर सकता vary नहीं कर सकता इसका क्या मतलब है? कि इस 5 की value आप चाहें इंडिया में रहकर पढ़ें चाहें अमेरिका में रहकर पढ़ें इस 5 की value fixed रहेगी ठीक है ना? यह vary नहीं कर सकता इसलिए इसको क्या कह दिया जाता है? इसको constant कह दिया जाता है ठीक है? यह constant हो जाता है पर आपने यहां पर देखा कि sir यहां पर तो last में आपने a की power 0 लिखा हुआ था तो बेटा आपने बच्पन में पढ़ा होगा कि जब भी कोई number मैं इसी को दुबारा लिख रहा हूं ध्यान से देखना x square minus 2x plus 5x की power 0 आपने यह पढ़ा होगा कि किसी की भी power 0 लगा देते हैं वो क्या बन जाता है तो वो 1 बन जाता है चाहे मैं x की power 0 के बारे में बात करूँ चाहे मैं 100 की power 0 के बारे में बात करूँ यह दोनों क्या बन जाएंगे तो 1 बन जाएगा तो यहां पर x की power 0 लिखी हुई है तो मुझे यह चीज लिखने की जरूवत नहीं है आप कहेंगे सर उसको constant कहा जाता है, ठीक है, आगे चलते हैं, मैं एक और चीज के बारे में आप से बात करना चाहरा हूँ, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, आपने इस word के बारे में सुना होगा, degree, एक degree आपने पढ़ा होगा, जब 90 के उपर यहाँ पर angle को हम शो करते हैं, तो degree में शो करते हैं, लेकिन ये वाली degree जो है वो अलग तरीके की degree है, ठीक है, ये किस तरीके की degree है, तो आप कहेंगे कि ये वाली degree तो हमें पता नहीं है, चलो हम बताते हैं, ध्यान से देखो, माल लो मैंने यहाँ पर एक polynomial लिखा, x square plus 5x plus 6, ठीक है, ये जो polynomial है, मैंने कह इसकी degree find करो, तो degree क्या होता है, तो ध्यान से देखो, मैं star बना के लिख रहा हूँ, क्योंकि अभी जो है, वो mcq questions आने वाले हैं, तो इस तरीके का question भी आ सकता है, तो आप कहेंगे sir, highest power, क्या कहा मैंने, highest power of polynomial, उसको क्या कह दिया जाता है, highest power of polynomial is known as degree, क्या कह दिया गया, सबसे बड़ी power को, ठीक है, तो अभी सबसे बड़ी power क्या है, यहाँ पर, मैंने कहा था, power हमेशा variable के उपर ही check करनी होती है, तो यहाँ पर जो है, x square लिखा हुआ है, यहाँ पर x की power 1 लिखा हुआ है, और यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें, तो x की power 0 लिखा हुआ है, तो इन तीनों में सबसे बड़ी power कौन सी है, तो आप कहेंगे, sir, सबसे बड़ी power तो क्या है, 2 है, तो इस polynomial की degree क्या हो जाएगी, तो आप कहेंगे, sir, 2 हो जाएगी, ठीक है, सबी को clear समझ में आ गया होगा, ठीक है, इसी तरीके से आप से और questions के बारे में मैं बात करूँ, तो आप से अगर मैं पूछूँ कि भई, इस polynomial की degree क्या होगी, तो आप बताइए मुझे इस polynomial की degree क्या होगी, मैं आप से कहूँ, इस polynomial की degree क्या होगी, तो आप कहेंगे, sir, ये तो बहुत simple है, दोनों हमें तो समझ में आ गए, कि इस पहले वाले में सबसे बड़ी power कौन सी है आपको नजर आ रही होगी, 3 है, तो इस polynomial की degree क्या हो जाएगी, 3 हो जाएगी, ठीक है, इसी तरीके से इस polynomial की degree क्या हो जाएगी, तो इस polynomial की degree 4 हो जाती है, ठीक है, तो ये है degree का खेल, कि degree क्या होती है, समझ में आ गए होगी आपको, highest power of polynomial जो है, वो degree कहलाती है, और degree, आपक इन सभी polynomials के अंदर मैंने बताया कि कैसे आप find out कर सकते हैं कि polynomial की degree क्या है, ठीक है, आगे चलते हैं, next topic पर हम move करते हैं, तो ध्यान से देखिए, हम जो अब पढ़ने जा रहे हैं, वो है polynomials के type, polynomials के type, ठीक है, अब polynomials कितने types के हैं, तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम लिख देते हैं, types of polynomial, ठीक है, तो types of polynomial को दो basis पर divide किया गया है, ठीक है, कौन-कौन से basis हैं वो, तो यहाँ पर देखिए, on the basis of, on the basis of terms, terms के basis पर, मैंने आपको बता दिया है कि terms क्या होती है, ठीक है, on the basis of degree, मैंने आपको यह भी बता दिया है कि degree क्या होती है, ठीक है, ध्यान से देखिएंगे, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि तर्म्स के बेसिस पर पॉलिनोमियल को कैसे डिवाइड किया गया है अगर एक टर्म का पॉलिनोमियल आ जाए तो आप उसको कह देंगे मोनोमियल क्या कह देंगे मोनोमियल अगर दो टर्म्स का पॉलिनोमियल आ जाए तो आप उसको कह देंगे binomial क्या कहेंगे binomial और अगर तीन टर्म्स का polynomial आ जाए तो आप उसको क्या कहेंगे trinomial ठीक है आप सबी को पता है कि जो cycle आप लोग चलाते हैं उसको bicycle क्यों कहा जाता है क्योंकि उसके अंदर दो टायर होते हैं तो बाय का मतलब हो जाता है two ठीक है और छोटे बच्चे जो scooter लेकर भागते हैं उसको tricycle क्यों कहा जाता है तो आप कहेंगे क्योंकि सर उसके अंदर तीन टायर होते हैं ठीक है ना तो ट्राय का मतलब हो ठीक है तीन आपने केमेस्ट्री के अंदर पढ़ा होगा सिंगल एटम तो उसी तरीके से मोनोमियल यहां पर कहा गया है सिंगल टम के पॉलिनोमियल के लिए ठीक है जब आप से पूछा जाएगा कि टम्स के बेसिस पर पॉलिनोमियल का नाम बताओ तो सिर्फ आपको टम्स के बेसिस को ही देखना है जैसे कि मैंने यहां पर कहा कि इसके example के बारे में हम बात कर लेते हैं monomial के तो ध्यान से देखो monomial का example होगा 2x square यहाँ पर मुझे power देखने की जरुवत नहीं है अगर मैंने यहाँ पर कहा 5x तो मुझे power देखने की जरुवत नहीं है binomial के अंदर 2 terms होनी चाहिए तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है 5x 5x लिखा हुआ है तो इसी के साथ मैं अगर मैं दूसरी term के बारे में बात करूँ तो एक term और attach कर देता हूँ 2x square ठीक है यहाँ पर कितनी terms हो गई यहाँ पर 2 terms हो गई terms कैसे बढ़ती है जब भी plus या minus लगेगा बीच में तो terms क्या होती जाएंगी increase होती जाएंगी ठीक है न इसी तरीके से अगर मैं trinomial के बारे में बात करूँ तो इसका एक example ले ले लेते हैं तो 2x square plus 3x minus 5 कितनी terms हो गई यहाँ पर 1, 2, 3 तीन terms हो गई तो यह trinomial का क्या हो गया यह अच्छा सा example हो गया है monomial का मतलब single term binomial का मतलब two terms और trinomial का मतलब three terms वाले polynomial हो गई ठीक है तो यह हो गया आपका dividation on the basis of terms ठीक है अगर हम बात करें on the basis of degree के बारे में on the basis of degree के बारे में तो ध्यान से देखना on the basis of degree में कुछ थोड़ा सा change हो जाता है क्या change है जैसे हमने यहाँ पर सिर्फ terms के बारे में बात की है उसी तरीके से हम यहाँ पर सिर्फ degree पर focus करेंगे अगर मान लो degree 1 हो जाए तो आप क्या कहेंगे उसको तो आप कहेंगे उसे linear polynomial क्या कहेंगे जिसकी degree क्या हो जाती है 1 हो जाती है अब degree से क्या मतलब है मैंने आपको बताया था degree वो चीज है जो सबसे बड़ी power होती है polynomial की तो इस polynomial की सबसे बड़ी power क्या होनी चाहिए तो 1 होनी चाहिए तो यहाँ पर देखो मैंने एक एक्जामपल लिखा है linear polynomial का बिल्कुल सही है क्योंकि उसमें क्या है x के उपर power 1 लिखे हुई है ठीके इसी तरीके से हम बात करें जिसकी degree 2 होगी तो 2 degree वाले polynomial को यहाँ पर कह दिया जाता है quadratic polynomial क्या कह दिया जाता है quadratic polynomial quadratic polynomial का मतलब होता है ऐसा polynomial जिसकी degree क्या हो जाती है 2 हो जाती है तो ध्यान से देखो इसका example दे रहा हूँ 2x square plus 3x यह क्या है एक quadratic polynomial का example है अगर मैं चाहूं तो सिर्फ 5x square भी लिख सकता हूँ क्यूंकि मुझे terms से मतलब नहीं है terms कितनी भी हो सकती है लेकिन मुझे सिर्फ क्या देखना है मुझे देखना है सिर्फ degree क्या होनी चाहिए तो degree polynomial की 2 होनी चाहिए next हम बात करें तो जिस polynomial की degree 3 होगी polynomial की degree 3 होगी तो उस polynomial को क्या कह दिया जाएगा cubic polynomial कह दिया जाएगा ठीक है क्या कह दिया जाएगा cubic polynomial कह दिया जाएगा तो इस cubic polynomial का एक example दिखाता हूँ मैं आपको ध्यान से देखिए 5x cube क्या ये cubic polynomial है तो आप कहेंगे सर बिलकुल है क्यूं क्यूंकि हमें terms से मतलब नहीं है terms चाहें तो एक term भी हो सकती है ठीक है ये सबी cubic polynomial के example है ठीक है terms कितनी भी हो सकती है आगे चले हम तो ध्यान से देखिए अगर terms क्या हो जाएं 4 terms हो जाएं तो 2 terms वाले को जैसे quadratic कहा जाता है ऐसे ही 4 terms वाले को by by का मतलब 2 और quadratic quadratic का मतलब भी 2 और 2 और 2 मिला कर क्या बन गया 4 मिल गया तो इनसे क्या हो जाता है 2 और 2 4 हो जाता है तो ऐसे polynomial जिनकी degree 4 होती है उन्हें क्या कह दिया जाता है तो आप कहेंगे sir उनको क्या कह दिया जाता है by quadratic polynomial कह दिया जाता है x की power 4 ठीक है 2x की power 4 minus 3 2x की power 4 minus 3x square plus 5 ये सभी क्या हैं तो ये सभी एक bi-quadratic polynomial के examples हैं ठीक है आपको समझ में आगया होगा आप इस चीज में confused नहीं होना एक्जाम्पल में साफ साफ लिखा हुआ होगा कि आपको नीचे दिये हुए polynomial में किस basis पर नाम लिखना है ठीक है ना ये चिंता मत करना कि हम कैसे पहचानेंगे अगर एक term लिखी हुई है तो उसका नाम जो है वो हमको monomial लिखना है या फिर degree के basis पर लिखना है वो साफ साफ कि आपको क्या करना है किस basis पर नाम बताना है next topic पर हम चलते है next topic बहुत ही अच्छा topic है उसके बारे में हम बात करेंगे यहाँ पर ध्यान से देखना की जो polynomial है इस polynomial की value के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है, value of polynomial, कि ये polynomial की value कैसे find की जाती है, और इसको find करने के लिए हमें किस किस चीज की requirement होती है, ठीक है, ध्यान से देखें, एक बहुत important चीज है, आप ध्यान रखना, कि हमेशा polynomial जो है, उसको क्या किया जाता है, प से denote किया जाता है, किस से denote किया जाता है, capital P से denote किया जाता है, और bracket में क्या लिख दिया जाता है, तो bracket में लिख दिया जाता है, उसका variable लिख दिया जाता है, इस तरीके से polynomial को denote किया जाता है, denoted इस तरीके से denote किया जाता है polynomial को ठीक है समझ में आगे होगा आपको P bracket में क्या लिख दिया जाता है उसका variable लिख दिया जाता है जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर एक polynomial लिख के दिया x square plus 3x minus 4 तो यह polynomial जो है इसको मैं जब denote करूँगा तो आप कहेंगे P से denote करेंगे और bracket में क्या लिख दूँगा तो मैं bracket में लिख दूँगा x ठीक है अब आपसे इस polynomial की आपसे क्या पूछ ली गई? value पूछ ली गई तो value जो है वो polynomial की बहुत सारी होती है है ना? बहुत सारी values होती है अलग-अलग point पे value होती है हर point पर उस polynomial की अलग value होती है तो आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर? बताना पड़ेगा कि polynomial की जो value है वो आपको किस point पर बतानी है ठीक है? जब तक कि आपको ये पता नहीं होगा कि इस polynomial की value आपको किस point पर बतानी है आप इस polynomial की value नहीं find कर पाओगे ठीक है तो यह जो value of polynomial है इसका question दो तरीके से आता है अब वो दो तरीके क्या है तो ध्यान से देखिए पहला तरीका आप से बोला जाएगा find value of polynomial at x is equal to 2 ठीक है आप से क्या पूछा गया find value of polynomial at x is equal to 2 एक तो इस तरीके से question आ जाता है और दूसरा तरीका क्या है तो ध्यान से देखिएगा दूसरा तरीका है find value of polynomial when p bracket में minus 1 आपको यह question दे दिया गया ठीक है यह बोला find value of polynomial at x is equal to 2 इसमें क्या किया गया इसमें सीधा सीधा आपको क्या है एक्स की value बता दी गई है ठीक है और इसमें क्या है आपको करना उसी तरीके से है लेकिन इसमें क्या है आपको जो आपको question को करके बताऊंगा solution उसी तरीके से करना है लेकिन इसमें साफ साफ आपको x की value दी हुई है और यहां पर सबसे पहले में polynomial लिख देता हूं क्या लिखा हुआ है तो px is equal to x square plus 3x minus 4 अब मुझे क्या करना है x की जगे पर 2 put कर देना है तो x की जगे पर जैसे ही मैंने 2 put किया यहां पर 2 का square 3 bracket में 2 minus 4 इसको मैं solve करूंगा तो 2 का square 4 होता है plus 3 to 6 होगा minus का 4 होगा plus के 4 से minus का 4 cancel हो गया और यहां पर answer क्या आ गया मेरा तो मेरे पास polynomial की value आ गई है 6 ठीक है आपको यह चीज़ clear हो गई होगी कि value of polynomial कैसे find की जाती है सबसे पहली और important चीज़ कि आपको point पता होना चाहिए कि किस point पर आपको polynomial की value find करनी है ठीक है इसी तरीके से same to same इस question को solve करेंगे आप यहां पर क्या लिखा हुआ है तो सबसे पहले आप polynomial लिख लें px is equal to x square plus 3x और minus का 4 अब आपको क्या है यहां पर find करनी है p minus 1 की value find करनी है तो आप क्या करेंगे यहां पर minus 1 की value put कर देंगे x की जगे पर ठीक है 3 minus 1 और minus का 4 ठीक है is equal to minus का square करेंगे तो plus हो जाएगा और 1 का square करेंगे तो 1 ही रहेगा plus minus minus हो जाएगा 3 बंजा 3 है minus का 4 है यहां पर plus का 1 है और minus का 7 है तो आपका answer आजाएगा minus का 6 ठीक है सबी को यह चीज clear हो गई होगी कि polynomial की value find करने के लिए दो तरीके से ही question पूछे जाते हैं एक कैसे जब आपको साफ साफ x की value या variable की value दीवी होती है और एक जब आपको p के bracket में variable की value given होगी ठीक है तो यह जो topic था value of polynomial आपको पता लग गया होगा कि value of polynomial कब find की जाती है और कैसे find की जाती है अब हम next topic पर move करते हैं वो जो topic है बहुत important topic है ध्यान से देखिएगा अब हम बात करते हैं graph of polynomial के बारे में graph of polynomials के बारे में ठीक है तो ध्यान से देखिएगा सबसे important चीज पहला जो polynomial है linear polynomial ठीक है linear polynomial तो आपको पता होना चाहिए कि इस linear polynomial का graph हमेशा एक straight line बनती है ठीक है ना linear polynomial का जो graph बनेगा वो आपका एकडम straight line बनेगा ठीक है दूसरे के बारे में बात कर लेते है quadratic polynomial का क्या मतलब होता है कि इसका जो graph बनता है वो पैराबोला बनता है या तो ऐसा बनेगा या ऐसा बनेगा क्या कह दिया जाता है इसको इसको कह दिया जाता है पैराबोला ठीक है अब cubic polynomial के बारे में बात करें तो cubic polynomial का जो graph बनता है ध्यान से देखिएगा cubic polynomial का जो graph बनता है वो कैसा बनता है तो वो बनता है जैसे आपकी ये axis हैं ये यहाँ पर आपसे बुला गया कि कौन सा polynomial है तो आप कहेंगे सर ये cubic polynomial है Q क्यों कि यहाँ पर देखिए 1, 2, और 3, किती जगे पर cut कर रहा है, तो आप कहेंगे sir 3 जगे पर cut कर रहा है, तो इसके कितने zeros हो जाएंगे, तो इसके zeros हो जाएंगे 3, ठीक है, तो इसको क्या कह दिया जाएगा, cubic polynomial कह दिया जाएगा, अब आप आप कहेंगे सरी है zeros क्या होता है आप जो बोल रहे हैं कि इसके कितने zeros हो जाएंगे वो zeros क्या होते हैं तो वही zeros के हम बारे में बात करेंगे अभी next में आपको बताने वाला हूँ तो आप सभी अभी सबसे पहले क्या समझ लें कि भाई polynomial के graph जो दिखेंगे वो आपको किस तरीके से दिखेंगे ठीक है अब हम next topic पर चलते हैं तो next topic हमारा जो है वो है zeros of polynomial zeros of polynomial ठीक है zeros of polynomial सबसे पहले हम बात करते हैं linear polynomial के बारे में linear polynomial ठीक है linear polynomial जो होता है उसकी जो highest power होती है वो क्या हो जाती है तो वो one हो जाती है तो क्या ये सामने लिखा हुआ जो है ये जो है वो polynomial linear होगा तो आप कहेंगे सर बिलकुल linear होगा क्योंकि यहाँ पर x के उपर जो power लगी हुई है वो क्या लगी हुई है तो वो one लगी हुई है ठीक है आगे चलते हैं next हम बात करें तो जब polynomial होता है उस polynomial की power हमें one दिख जाए तो वो polynomial linear polynomial हो जाता है और linear polynomial जो है उसके अंदर जब one power है तो उसके लिए हम ये भी कह सकते हैं कि linear polynomial के अंदर जो highest zero होंगे ध्यान से सुनना जो मैं word use कर रहा हूं आपका maximum zeros वो maximum zeros कितने हो जाएंगे तो वो one हो जाएगा ठीक है आगे चले हम next किसके बारे में बात करें तो इसका जब graph के बारे में हम बात करेंगे तो हमेशा कैसा graph आएगा तो आप कहेंगे sir straight line आएगा कैसे आएगा ध्यान से देखिए आपको कभी भी zeros find करने के लिए कहा जाए कभी भी आपको zeros find करने के लिए कहा जाए दो ही तरीके के questions आते है zeros of polynomials से एक question आता है आपको पता लगाना होगा कि जब कोई number given है तो क्या वो polynomial का zeros है एक question तो इस तरीके से आता है दूसरा question कैसे आता है दूसरा question आता है कि जो आपको number zeros अभी तक दिया गया था अब वो number आपको find करना होगा मतलब की आपको zeros of the polynomial find करना होगा और zeros of the polynomial का काम क्या होता है तो zeros of the polynomial का काम होता है कि इस पूरे polynomial को क्या कर देता है वो वो zero कर देता है कैसे तो ध्यान से देखेंगे सब जैसे यहाँ पर आपको एक polynomial दिया गया अब इस polynomial को आपको ये पता लगाना है कि कौन सा number इस polynomial का 0 होगा तो सबसे पहले आप इसको 0 के equal कर दें और यहां से आप variable की value find कर लें तो यहां पर क्या लिखा हुआ है minus 2 लिखा हुआ है x is equal to minus 2 तो यह minus 2 क्या हो जाएगा यह minus 2 इस polynomial का 0 हो जाएगा अब क्या 0 का मतलब है मैं जब इसको इसके अंदर put करूँगा ध्यान से देखिए minus 2 plus 2 तो मेरा पूरा polynomial क्या हो जाएगा मेरा पूरा polynomial 0 हो जाएगा आपको समझ में आगे होगा कि 0 of the polynomial का क्या काम होता है यहाँ पर minus 2 0 of the polynomial कहा जाएगा क्योंकि जब मैं इसको polynomial में put करूँगा तो यह मेरे पूरे polynomial को क्या कर रहा है 0 कर रहा है ठीके अब यहाँ पर ध्यान से देखिए x is equal to minus 2 का क्या मतलब है x is equal to minus 2 का मतलब है कि इस polynomial का जो graph है वो मेरे x minus 2 पर touch करेगा चाहे वो graph कहीं से भी बने पर वो क्या होगा मेरे x के minus 2 पर वो graph touch करेगा क्योंकि आपने पढ़ा होगा कि जब भी graph x को touch करता है इसका मतलब उसका एक ना एक जो coordinate है वो क्या हो जाता है वो zero हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर x is equal to minus 2 का मतलब है कि x is equal to minus 2 पर मेरे जो graph है इस polynomial का वो touch करेगा आपको यह चीज़ clear हो गई होगी हम next पर चलते हैं तो ध्यान से देखिएगा अभी हमारा जो topic चल रहा है वो zero of the polynomial ही चल रहा है मान लीजिए मैं आपसे कहता हूँ find the zeros of polynomial find the zeros of polynomial और इसके अंदर मैं आपको कुछ quadratic equations दे देता हूँ x square minus 5 और दूसरा दे देता हूँ यहाँ पर 2u square minus 4u ठीक है यह दो मैंने आपको question यहाँ पर दे दिये इन दोनो questions की मैं बात करूँ तो ध्यान से देखिएगा कि यह वाला जो question है यह भी एक quadratic polynomial है और यह वाला जो question है वो भी एक quadratic polynomial है ठीक है दोनों में difference क्या है दोनों में difference यह है कि इन दोनों terms के अंदर कुछ common नहीं है और इन दोनों के अंदर हमारे पास कुछ common आ रहा है ठीक है तो इन questions को मैं कैसे solve करूँगा इन से कैसे zeros of the polynomial find करूँगा ध्यान से देखना सबसे पहले वही काम करना है मुझे जो भी polynomial दिया हुआ है उसको आप zero के equate कर दे और यहां से क्या करें आप variable की value find कर लें तो यहां पर square है यह जैसे ही उदर shift हो जाएगा तो यह क्या आजाएगा प्लस का 5 आजाएगा और यहां से मैं क्या करूँगा जब मैं यहां से x की value निकालता हूँ तो ध्यान से देखिए जब मैं यहां से x की value निकालता हूँ तो यह क्या है square जब भी remove होता है तो दो चीजें होती है एक plus minus लग जाता है और एक under root लग जाता है और यह क्या आजाती है यहां से value आजाती है ठीक है यहां पर square लगा हुआ था इसका मतलब था कि इस polynomial की maximum two values आएंगी ठीक है question यह पूचा जा सकता है कि अगर quadratic polynomial है तो उसके कितने zeros होंगे तो आप लिख कर आएंगे कि maximum at most two zeros होंगे जादा से जादा दो zero हो सकते है ठीक है तो आप कहेंगे सर आपने तो कहा था कि जितनी degree होती है उतने zeros होते है तो बात बिल्कुल सही है लेकिन quadratic polynomial में आपको मैं ऐसा भी polynomial बताऊंगा जिसका एक ही zero होगा वो कैसा होगा वो कुछ exception है मैं अभी next में उसको discuss करूँगा यहाँ पर आपने देखा कि plus minus root 5 क्या आगई दो values आ गई है उन दोनों values को जब आप इसके अंदर एक एक करके put करेंगे तो दोनों values पर क्या हो जाएगा polynomial zero हो जाएगा इसलिए plus minus root 5 are the zeros of the given polynomial आपको यह चीज़ clear हो गई होगी ठीक है इसी तरीके से मैं इस वाले polynomial को solve करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर क्या है दोनों के अंदर कुछ ना कुछ मुझे common नजर आ रहा है जो common नजर आ रहा है मैं उन्हों उनको भाहर निकाल लिया 2 common है U common है अंदर क्या बचा तो ध्यान से देखो अंदर बचा U minus 2 ठीक है यहाँ पर 4 था 4 में से 2 को मैंने common निकाल लिया तो यहाँ पर क्या बच गया यहाँ पर 2 आ गया ठीक है अब यह जो polynomial है दो पार्ट में separate हो गया है मैं इस वाले पार्ट को अलग 0 के equal रखूंगा और उस वाले पार्ट को अलग 0 के equal रखूंगा यहाँ से तो मेरे u की जो value है वो 0 आ गई और यहाँ से जो मेरे u की value है वो 2 आ गई ठीक है कितने zeros निकल कर आ गए दो zeros निकल कर आ गए आने भी दो ही चाहिए थे ठीक है न और इन दोनों को जब मैं इस polynomial के अंदर put कर रहा हूं तो वाकई में यह पढ़ रहे थे हम two terms वाले polynomial ठीक है न तो इसी तरीके से क्या हो सकता है हमारे पास three terms वाले polynomial भी तो आ सकते हैं अब three terms वाले polynomial के zeros के बारे में क्या कहेंगे तो three terms वाले जब polynomial होंगे तो वो कैसे आएंगे तो ध्यान से देखो यहां पर आपके सामने लिखा हुआ हैगा x square plus 5x plus 6 यह कितने terms हो गई है यह three terms यहां पर हमारे सामने नजार आ ठीक है और इसको मैं बोलना चाहूंगा तो इसको मैं कहूंगा कि यह कैसा polynomial है तो आप सब कहेंगे सर यह quadratic polynomial है अब quadratic polynomial क्यूं है तो मैं इसके बारे में बता देता हूँ आपको quadratic polynomial का मतलब होता है ऐसा polynomial जिसकी degree जो है वो 2 होती है degree का मतलब highest power तो इस पूरे polynomial की जो highest power है वो 2 है इसी की वज़े से यह quadratic polynomial है three terms वाले quadratic polynomial के zeros find करने के लिए यह word आपने बहुत बाहर सुना होगा क्योंकि यह जो word लिख रहा हूं है यह बहुत ही common word है यह हम class 8 से पढ़ते आ रहे है splitting the middle term middle term वाली splitting करेंगे और उससे क्या हो जाएगा हमारे पास जो है वो इसके zeros आ जाएँगे ठीक है ना इसके zeros find करेंगे तो अच्छा कैसे find करते हैं में एक बार बता देता हूं last वाले number को first वाले number से multiply करते हैं last number क्या है 6 है और पहला number क्या है x square के आगे क्या लिखा हुआ है x square के आगे 1 लिखा हुआ है तो 6 को हम किस से multiply कर देंगे तो 1 से multiply कर देंगे जो number आएगा उस number के हम factors निकालते हैं और नमबर के फेक्टर्स निकालके, जो हमारे पास फेक्टर्स आते हैं, उन्हें प्लस या माइनस करके हमको बीच वाला नमबर जो है, वो फाइंड करना होता है, तो ध्यान से देखो, मैं आपर इसकी स्प्लिटिंग कर रहा हूं, तो यह स्प्लिटिंग की मैंने 2x प्लस 3x अब क्या है, एक condition तो यह होनी चाहिए कि इन डोनों को प्लस या माइनस करें तो बीच वाला नमबर आजाए, और दूसरी condition क्या है, दूसरी condition है कि जब आप इन दोनों को मल्टिप्लाय करें, तो आपका पहला और लास्ट नम्बर का जो है वो multiplication आना चाहिए 3 2 2 6 हो गया और x को x से आपने multiply किया तो x square आ गया 6 x square यहां पर देखो 6 multiply by x square 6 x square आ गया और इसमें जो sign है वो sign भी आपको देखना पड़ता है तो यहां पर plus का sign है यहां भी plus का sign है दोनों sign plus के हैं तो यहां पर answer भी plus में ही आएगा ठीक है तो हमारी जो splitting है वो दोनों condition को satisfy कर रही है इसका मतलब जो है splitting correct है अब यहां पर पहले और दूसरे वाले number में जो भी common आपको नजर आ रहा हो उसको common आप निकाल लें यहां से x common था तो मैंने x को common निकाल लें अंदर क्या बचा x plus 2 bracket के अंदर ठीक है same bracket जो है वो यहां पर बचेगा इसलिए इस वाले number को इस वाले number से मिला कर देख लें जो आपको difference नजर आ रहा है उसे आप common निकाल दें यहां x लिखा हुआ है यहां पर 3x लिखा हुआ है तो मैं क्या करूँ यहां पर plus की 3 को बाहर निकाल देता हूँ ताकि अंदर क्या बच जाएगा अंदर बच जाएगा x plus 2 ठीक है अब यहां पर क्या है दो factor आपको नजर आ रहे होंगे कौन कौन से है द्यान से देखो तो एक factor तो आपका हो गया है जो यह दोनों ब्रेकिट के अंदर नजर आ रहा है आपको ठीक है और एक कौन सा हो गया है जो एक दोनों ब्रेकिट के बाहर लिखे हुए है तो हमारे पास क्या-किया आ बच द्यान से देखो जान रखना, ठीक है? क्या करना होता है? दोनों factors को आप zero के equate कर देंगे तो x की value दोनों से निकल कर आ जाती है, ठीक है? यह आपके क्या है? यह zeros हैं. मैंने पहले भी बताया था इन zeros का क्या काम होता है? इन zeros का काम होता है कि इस polynomial के अंदर जब आप पुट करेंगे तो इस प square करते हैं, तो क्या आजाता है? यहाँ पर positive number आजाता है. तो यह हो गया आपका plus का 9, यहाँ पर आप 3 लिखेंगे, 5, 3, 15 हो जाएगा, लेकिन minus का 15 हो जाएगा, और यहाँ पर यह 6 लिखा हुआ है, plus का है, plus 6 और यह plus का 9 करेंगे, तो आपका minus 15 और plus 15 आंसर जो है वो, 0 आ बता दिया है, 3 terms वालों का भी बता दिया है, 4 terms वाला जो है, वो आपके chapter में से delete हो चुका है, ठीके, तो आपके कौन-कौन से question आने वाले है, 2 terms वाला और 3 terms वाला, दोनों आपके सामने हम कर चुके हैं, अब आपके पास क्या होगा, 0 से related जो है, वो graph के question आएगे, तो कैसे करने होंगे, वो graph के question ध्यान से देखिएगा, आपसे पहला question पूछा जा सकता है, कि आपको पता है, क्या linear का graph कैसा होगा, तो linear का graph आपको पता होना चाहिए, कि linear polynomial का graph हमेशा straight line होगा, ठीक है, वो straight line कैसी भी हो सकती है, तो आपको linear का graph हमेशा ध्यान रखना है, कैसा होगा तो straight line होगा, या फिर एक point पे cut कर रहा होगा, एक point पर अगर cut करता होगा नजर आ जाए, तो समझ जाना कि वो कैसा होगा, linear का graph हो जाएगा, अच्छा quadratic के graph में आपसे पूछा जाए, कि quadratic equation का graph कैसा बनता है, तो आपको बोलना है कि वो parabola बनता है, क्या बोलते हैं इसको, हम इसको बोलते हैं, parabola, ठीक है, वो हाँ पर question आ सकता है एक number के अंदर, कि quadratic का graph हम जब draw करते हैं, तो वो कैसा बनेगा, तो आपको लिखना है कि वो parabola बनेगा, ठीक है, अब मैं कुछ quadratic के graph आपको दिखा देता हूँ, ताकि उनको देखने के बाद आपको ये समझ में आ ठीक है, आप से यहाँ पर पूछा जाए, कि x-axis पर आपको number of zeros find करने है, क्या find करने के लिए बुला जाएगा, आपको graph देकर, कि number of zeros कितने हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर देखी क्या लिखा हूआ है, x-axis, तो आपको क्या करना है, only x-axis का ही count करना है, तो ध्यान से देखो, जहाँ पर x-axis को यह cut कर रहा होगा, वहाँ पर आपको चेक करना है कि कितनी जगे पर यह cut कर रहा है, तो आपने कहा, sir, यहाँ पर दो जगे पर cut कर रहा है, तो number of zeros कितने हो जाएंगे, two हो जाएंगे, ठीक है, और यह कुछ पैराबोला की तरहर आपको नजर आ रहा होगा ठीक है, तो यह कैसा किसका graph है, यह quadratic equation का graph है, आगे चलते हैं, ध्यान से देखिए, अगर मान लीजिए, इस तरीके का graph आपको नजर आता है, तो यह graph आप क्या कहेंगे कि कितनी जगे पर touch कर रहा है, तो यहाँ पर ध्यान से देखो, तो आपको साफ साफ नजर आ रहा होग कि जो quadratic equation होती है, उसके दो zeros होते हैं, लेकिन यहाँ पर तो एक ही zero आपको नजर आ रहा है, तो बेटा, मैंने आपको शुरुआत में कहा था, कि क्या है, कि यहाँ पर आपके एक exceptional जो है वो graph होता है, उसमें क्या है, यह एक जगे पर touch करता है, तो यहाँ पर आप number of zeros कितने बोलेंगे, तो आप number of zeros तो one कहेंगे, लेकिन आप से पूछा जाएगा कि यह graph किसका है, तो आप कहेंगे quadratic polynomial का, अब आपको बात समझ में नहीं आ रही होगी, कि यह कैसे हो रहा है, तो दिहान से देखो, क्या होता है, कि जब इस तरीके के, मालो कि आपके पास एक equation तो यहां से आप इसको solve करोगे, तो आपके पास क्या जाएगा, देखो दिहान से, नेचे लिख देते हैं इसको अपन, यहां देखिए दिहान से, यहां पर आपके पास लिखा हुआ है x minus 1 का whole square, तो यहां पर आप इसको किससे solve करेंगे, a minus b के whole square से, formula क्या होता है, a square plus b square minus 2ab, यह कैसा दिख रहा है आपको, यह आपको नजर आ रहा होगा, एक quadratic polynomial, ठीक है ना, क्योंकि यह कैसा है, तीन टम्स के अंदर है, और इसकी जो highest power है, वो भी 2 है, आप इसको solve करोगे, तो क्या, ऐसा ही लिखोगे क्या, दो बार x minus 1 लिख सकते हैं, और यहां से आप solve करोग तो x की कितनी values आजाएगी, इससे भी 1 आएगी और इससे भी 1 आएगी, तो जब दोनों values same आती है, तो इसी तरीके का graph आपको नजर आता है, समझ में आ गई बात, क्योंकि यह जो है, है तो quadratic equation ही, लेकिन दोनों zeros जो है, वो same है, तो उस same वालों के लिए जो है, यहां पर आ आपको कितने लिख देने है, two zeros लिख देने है, लेकिन यहां पर जब एक ही जगे पर cut कर रहा होगा, तो आपको क्या लिखना है, कि only एक ही zero होगा, ठीक है, इसी तरीके से एक question और करा देता हूं में आपको, कि मान लीजिए कि अगर यहां पर आपसे पूछ लिया जाए, क कि number of zeros कितने होंगे, लेकिन x-axis से related ही आपसे पूछा जाए, या फिर ऐसा लिखा हुआ है, px, तो आप क्या कहेंगे, x-axis पर कितनी बार touch कर रही है, बिल्कुल भी touch नहीं हो रही है, तो आप कहेंगे कि number of zeros कितने हो जाएंगे, तो यहां पर आप answer लिख कर आएंगे, zero, ठ आपको दिख रहा हो गए, straight line है, तो linear का graph हो जाएगा, ठीके, और ऐसे graph को example की तरीके से मैं समझा रहा हूँ, कि मालो यहां पर 1 लिखा हुआ होता और यहां पर 2 लिखा हुआ होता, तो आप क्या कहते इसको, आप बोलते है कि यह y is equal to 2 का graph है, किसका graph बता देते आप इसको y is equal to 2 का graph, क्यों क्योंकि इस पूरी line के उपर हमारा जो y की value है, वो हमेशे 2 रहेगी, आप चाहे कोई भी point पर check कर लें, मालो मैं इस point के coordinates आपको निकालने के लिए कहूँ, इन दोनों points के, तो आप coordinates क्या लिखेंगे, इस point के coordinate आप लिख देंगे, 2,2 ठीक है, और इस point के coordinate आप क्या लिख देंगे, minus 2,2 ठीक है, तो यहाँ पर देखो, दोनों के अंदर क्या है, दोनों के अंदर हमारे पास y की value क्या है, 2 है, और इसको क्या लिखेंगे, आप 0,2 यह देखिए, तो जब एक straight line आती है, तो हमें क्या है, y is equal to 2, इसका graph यह नजर आ रहा है, यह क्यान रखना है, कि यह वाली चीज आपको अच्छे से पढ़ लेनी है, कि वो graph के अंदर आपसे number of zeros कौनसी वाली axis के पूछ रहा है, अगर same question के अंदर, आपसे y axis से touch करते हुए, कितने zeros होंगे, यह बोला जाता, तो आप यहाँ पर number of zeros one लिखकर आते, क्योंकि यह क्या है y axis पर आपको यहाँ पर एक जगे पर touch करता हुआ नजर आ रहा होगा, ठीक है students, तो पढ़ते रहें, और यह हमारा polynomial जो chapter है, वो complete हो चुका है, next वीडियो को देखने के लिए हमारे channel को subscribe कर दें, all the best.